त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की तारीखों का ऐलान, फिर नगरीय निकाय चुनावों की तारीखों की घोषणा के बाद सीहोर जिला प्रशासन एक्शन मोड में नजर आ रहा है। एक साथ हो रहे दोनों चुनावों को शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न करने के लिए सीहोर कलेक्टर चंद्रमोहन ठाकुर कमर कस चुके हैं, जिसको लेकर कलेक्टर चंद्रमोहन ठाकुर से MP NEWS संवाददाता कमल पांचाल ने खास बातचीत की।
सर, एक बड़ी चुनौती रहती है शांतिपूर्ण चुनाव संपन्न करना, क्या तैयारियाँ रहेंगी?
नगरीय निकाय के चुनाव की घोषणा हो गई है और हमारे ज़िले में पहले चरण में केवल सीहोर नगर पालिका के चुनाव हैं और दूसरे चरण में अन्य सभी नगर पालिकाओं के चुनाव हैं। तो जब सीहोर नगर पालिका के चुनाव का समय आएगा तब तक हम अपने पंचायत चुनाव में सीहोर, इछावर और नसरुल्लागंज के पंचायत चुनाव से फ्री हो चुके होंगे। तो वो जो पूरा अमला और बल है वो हम सीहोर नगर पालिका के चुनाव में लगाएंगे और सीहोर नगर पालिका के चुनाव से फ्री होने के बाद हम आष्टा और बुधनी का पंचायत चुनाव कराएंगे। उसके बाद बाकी नगर पालिकाओं के चुनाव हैं। तो सभी चुनाव में हमको बीच में कुछ समय तैयारी के लिए मिल जाएगा। तो एक तरह से पंचायत और नगर पालिका के मिलाकर पांच चरण हो जा रहे हैं। तो पांचों चरण के लिए इस हिसाब से हमने मैन पावर और पुलिस फोर्स की प्लानिंग की है कि हर फेज़ के लिए हमारे पास पर्याप्त मैन पावर और फोर्स उपलब्ध हो। इसके लिए extra sector officer, sector sector magistrates की भी प्लानिंग कर रहे हैं ताकि बहुत सुचारू रूप से चुनाव हो सके और हमें आशा है कि बहुत स्मूथली हम ये चुनाव संपन्न करा लेंगे।
सर, कुल मिला के ये पंचायत और नगरीय चुनाव एक साथ होना है, कितने मतदाता पंचायत पंचायत चुनाव मतदान करेंगे और नगरीय निकाय में कितने मतदाता वोट करेंगे?
लगभग आठ लाख मतदाता पंचायत चुनाव में होंगे और लगभग दो लाख के आसपास मतदाता नगरीय निकायों में होंगे, जिसमें सबसे ज़्यादा संख्या सीहोर नगर पालिका में ही है और उसके बाद दूसरे नंबर पे आष्टा नगर पालिका है जहां मतदाताओं की संख्या अधिक है। इसके अलावा तो नगर परिषद हमारी छोटी-छोटी हैं जहां कुछ हज़ारों की संख्या में ही मतदाता हैं।
कितने संवेदनशील ऐसे बूथ हैं जिन पर आपकी व्यवस्था रहेगी?
संवेदनशील बूथ हमने पिछले चुनाव के हिसाब से एक सूची बनाई है और अभी हमने उसको आयोग को भेजी भी है, लेकिन सभी आरओ से हम, हमने ये कहा है कि नामांकन के आखिरी दिन के बाद संवेदनशील मतदान केंद्रों की सूची फिर से बदलेगी कि किसने नामांकन भरा है। तो पंचायत चुनाव के नामांकन छः तारीख तक भरे जाएंगे, तो पंचायत चुनाव में संवेदनशील मतदान केंद्रों की सूची एक बार फिर हम छः तारीख के बाद रिवाइज़ करेंगे। और नगरीय क्षेत्रों में संवेदनशील मतदान केंद्र कम है, लेकिन क्योंकि किस तरह के लोग नामांकन भर रहे हैं, अगर उसमें से कोई ऐसा व्यक्ति होता है जिसके कारण संवेदनशीलता बढ़ती है तो उसको भी हम संवेदनशील में जोड़ेंगे।
सर, लोकतंत्र का बड़ा पर्व है चुनाव, बारिश का समय भी है, किस तरह की तैयारी रहेगी वोटर को मतदान केंद्र तक ले जाने की और उसे जागरूक करने का क्या अपन जागरूकता प्रयास करेंगे?
अभी सबसे पहले तो हमने अपने पूरी टीम को कहा है कि सभी मतदान केंद्रों को एक बार पुनः जांच कर लें कि बारिश को लेकर वहां पर्याप्त व्यवस्थाएं हैं। यदि किसी मतदान केंद्र में ऐसी स्थिति है जहां छत पे बारिश में सीलन या इस तरह की दिक्कत आ सकती है तो मतदान कक्ष हम परिवर्तित करेंगे बिना मतदान केंद्र बदले हुए।
अगर पहुंच मार्ग में कहीं कोई ऐसी समस्या है कि वहाँ कोई नाला या ऐसा नदी है जो बारिश के समय वहाँ परेशानी कर सकता है, तो वहाँ भी हम टेम्प्रेरी कुछ व्यवस्थाएं करेंगे। आवश्यकता यदि पड़ती है किसी विशेष मतदान केंद्र पर ऐसी कि मतदाताओं को मतदान केंद्र पर पहुंचने के लिए किसी मदद की आवश्यकता पड़ेगी, तो वैसी व्यवस्था भी करेंगे। बट अभी तक जो हमारा सर्वे आ रहा है उसमें 99% मतदान केंद्रों पे हमको बारिश नहीं आ रही है। विशेष रूप से नगरीय निकायों के चुनाव में तो हमको बारिश के लेकर समस्या लगभग कहीं भी नहीं आ रही है। एक आध परसेंट ऐसी ग्रामीण क्षेत्र में ऐसे मतदान केंद्र हो सकते हैं जहां हमको मतदाताओं को अगर उस दिन बहुत ज़्यादा बारिश हुई तो मतदाताओं को मतदान केंद्र पर ले जाने के लिए कुछ वैकल्पिक व्यवस्था की का प्रबंध करना पड़ सकता है।
कुल मिला के शांतिपूर्ण चुनाव कराने के संपन्न को लेकर पूरी तरह से कमर कस चुके हैं आप लोग।
जी, हमारी और पुलिस की पूरी प्लानिंग हो चुकी है और हमारे पास पर्याप्त मैन पावर है, पर्याप्त बल है, सारी व्यवस्थाएं अपने समय से चल रही हैं, तो हमें पूरा विश्वास है कि काफ़ी निर्बाध रूप से और निष्पक्ष तरीके से हमें चुनाव संपन्न करा लेंगे।
MP NEWS के माध्यम से सीहोर जिले के मतदाताओं के लिए क्या अपील करेंगे?
मैं मतदाताओं से यही अपील करूंगा कि अपने गांव की सरकार, अपने शहर की सरकार बनाने के लिए आगे आएँ, मतदान करें और इसकी चिंता ना करें कि मतदान केंद्र पर सुविधाएं कैसी होगी। हम प्रयास करें कि मतदान केंद्र पर आपको किसी भी प्रकार की कोई परेशानी ना हो, तो आप उस दिन अपना समय ज़रूर निकालें और आगे आकर मतदान ज़रूर करें।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सर। ये थे सीहोर कलेक्टर श्री चंद्रमोहन ठाकुर, जिन्होंने सीधे सीधे तौर पर कहा कि गांव की सरकार और नगर सरकार बना, बनाने के लिए मतदाताओं को मतदान करने के लिए मतदान केंद्र तक पहुंचना चाहिए। सीहोर से MP NEWS के लिए कमल पांचाल।